नमस्कार, आप देख रहे हैं NDTV Rajasthan और चुनावी चर्चा लेकर हाजिर हूं मैं मनीष शर्मा। चुनाव देश में कहीं भी हो, लेकिन कांग्रेस को एक चुनौती से हमेशा जूझना पड़ता है और वो है परिवारवाद। बीजेपी, खासतौर पर प्रधानमंत्री खुद नरेंद्र मोदी, गांधी परिवार के तले बढ़ते वंशवाद पर करारा प्रहार करते हैं और पिछले कुछ अरसे से तो पार्टी के भीतर ही वक्त की नज़ाकत को देखते हुए कांग्रेस को गांधी परिवार से बाहर निकालकर बदलाव के सुर लगातार उठ रहे हैं, लेकिन इन सुरों को अक्सर दबा दिया जाता है। ये सुर एक बार फिर अब देखने को मिला शशि थरूर के बयान में। हालांकि उन्होंने बयान देते हैं फिर अपने बयान से बैक ट्रैक कर लिया, अक्सर जैसा नेता करते हैं। उन्होंने कांग्रेस को कई मायनों में परिवार संचालित पार्टी करार दिया था, लेकिन थरूर ने फिर वही किया, हमने जैसा बताया कि जो अक्सर नेता करते हैं या पार्टियां करवाती हैं। थरूर, थरूर को भी सफाई देनी पड़ी कि गांधी परिवार तो कांग्रेस के डीएनए में है और परिवार ही उसकी ताकत है। उनकी सफाई समझी जा सकती है क्योंकि खुद rahul gandhi ने परिवारवाद पर पलटवार करते हुए बीजेपी को अभी हाल ही में घेरा था। जाहिर अगले महीने पांच विधानसभा चुनाव होने हैं और कांग्रेस बैकफुट पर नहीं आना चाहती, लेकिन परिवारवाद एक ऐसा कांटा है कांग्रेस के लिए जो उसे रह रहकर चुभते रहता है और दर्द भी देता रहता है। कभी विपक्ष तो कभी पार्टी के भीतर से ही ये दर्द उठता है। इसी मुद्दे पर हम आज करेंगे चुनावी चर्चा। मेरे साथ कांग्रेस से भरत मेघवाल जुड़ेंगे, बीजेपी से आलोक वत्स मेरे साथ होंगे और हमारे पॉलिटिकल एक्सपर्ट राशिद किदवई भी मेरे साथ जुड़ेंगे, जो काफ़ी अरसे से कांग्रेस के मैटर्स पर नज़र रखते हैं, कांग्रेस की फंक्शनिंग को बड़े नज़दीकी से समझते हैं। आलोक वत्स साहब, आपका स्वागत है, आप जुड़ चुके हैं कार्यक्रम में। आ, तो सवाल वैसे तो खैर बात कांग्रेस की है, लेकिन आ, परिवारवाद एक ऐसी बड़ी चुनौती है जिससे कांग्रेस अक्सर जूझती है और हाल ही में उस शशि थरूर के बयान में भी दिखा, वो मन की बात जो शशि थरूर के मन से निकली, लेकिन फिर उन्होंने पलट, आ, पलट गए अपने बयान से और कहा कि कांग्रेस की ताकत ही गांधी परिवार है। आपके यहाँ तो प्रधानमंत्री बड़ा निशाना साधते हैं इसे लेकर और आप चुनावी मुद्दा भी बना रहे हैं इसे, डायनेस्टी पॉलिटिक्स को लेकर।
देखिए मनीष जी, इसमें कोई शक नहीं है कि कांग्रेस एक परिवारवाद पर से पनपी हुई पार्टी है। उसके योगदान के को मैं नहीं नकार रहा हूं। जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, इनके योगदान को मैं नहीं नकार सकता हूं, न देश नकार सकता है।
जी।
लेकिन उसके बाद जो परंपरा सेट हुई वो सही माने में अलोकतांत्रिक ही थी और आज तक अलोकतांत्रिक ही है। चाहे खड़गे साहब अध्यक्ष हों, लेकिन ये पूरा देश जानता है, पूरी दुनिया जानती है कि असली चाबी sonia gandhi के पास है, असली मालिक rahul gandhi है, priyanka gandhi है।
जी,
तो परिवारवाद को ये दशकों से ढो रहे हैं। मैं समझता हूं पांच छह दशक तो हो चुका है और आगे भी इनको ढोने की कवायद जारी ही रखनी तो इसमें कोई कोई हाँ ये लोग आजकल बच्चे जो राजनीति में है तो देखिए जब इतनी बड़ी पार्टी होगी, जब विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है,
जी। हम्म।
तो ऐसा तो नहीं है डॉक्टर का बेटा डॉक्टर, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर, आईएएस का बेटा आईएएस भी हो जाता है।
हम्म।
तो जो विश्व की सबसे बड़ी पार्टी, अगर इसमें इक्के तुक्के कोई आदमी दो चार इधर उधर कोई पद प्राप्त कर लिए हैं तो उसको आप परिवारवाद की संख्या संग से नहीं जोड़ सकते।
हम्म।
वो अपने पिताजी के कारण नहीं है। हो सकता है कोई अपवाद में एक दो कोई हो तो मैं नहीं जानता हूं, पर जनरल जो है उसने मेहनत करके एक वर्कर के तौर पे सब अपने को ऊपर लाने की कोशिश की और जहां तक ऊपर उठ सका है आया है।
हम्म। जी।
बीजेपी चुनाव में इन सब बातों के अलावा जो कार्य किए हैं जनता के हित में, जिससे जनता लाभान्वित हुई है, अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति को राहत मिली है, वो हमारा मूल मंत्र है।
हम्म।
और जो विश्व में माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो भारत की शान बढ़ी है, जो भारत की ओर विश्व एक विश्व गुरु की तरफ देख रहा है, जो न्यू इकोनॉमिक वर्ल्ड ऑर्डर की बात मोदी जी ने की है जी ट्वेंटी वन में, आज यूएनओ, यूएनओ की प्रासंगिकता खत्म हो गई है जी ट्वेंटी वन के सामने।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
आज जी ट्वेंटी वन इतनी मजबूती से खड़ा है नरेंद्र मोदी के नेतृत्व के बाद कि लगता है कि नए वर्ल्ड ऑर्डर को यही दिशा और दशा इसकी सुधार सकता है।
आ, आलोक जी, आ, लेकिन बात यह है कि जब शशि थरूर के लफ्ज जब हों, मतलब उस उतने इंटेलेक्ट रखने वाले और उतने प्रोग्रेसिव माइंडसेट के नेता कांग्रेस के भीतर मौजूद, और उन्होंने तो ताल भी ठोकी थी राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के लिए, लेकिन आपको भी पता है किस तरह से वो हाशिए पर धकेले गए, और ये पहली दफ़ा नहीं था, उससे पहले भी अक्सर कांग्रेस में देखने को मिला है। लेकिन परिवारवाद आप ज़रूर सवाल उठाते हैं कांग्रेस पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद संसद में बड़ा हमला बोलते हैं वंशवाद को लेकर, वो कहते हैं कि बड़े-बड़े दिग्गजों का हक मारा है कांग्रेस पार्टी ने। लेकिन जब चुनाव में अभी टिकट बढ़ते हैं तो परिवारवाद का ख्याल आप भी रखते हैं। आपके खुद अगर यूपी में देखें, आप, आप खुद यूपी को अच्छे से जानते हैं, ग्यारह ऐसे बड़े सांसद चेहरे हैं जिनका परिवार कहीं ना कहीं राजनीतिक परिवार से जुड़ा रहा है। मध्य प्रदेश में टिकटें बांटी गई हैं जहां चाचा बेटा बहू सब शामिल हैं उसमें। छत्तीसगढ़ में तो एक परिवार से दो-दो लोगों को टिकट दे दिया गया है। तो ऐसा तो नहीं कह सकते हैं आपके आला कमान में जरूर परिवारवाद नहीं है, लेकिन स्थानीय स्तर पर तो आपके यहाँ भी है डायनेस्टी।
देखिए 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 मनीष जी,
जी।
आज क्या जो, आज का जो लोकतंत्र है उसकी अपनी परिभाषा है। जो पुराना लोकतंत्र था जिसकी परिभाषा थी वो बेमाने हो गई है। आज कौन आदमी किस दल में कब किससे मेल कर लेगा, कब किससे बेमेल हो जाएगा, ये प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। And this applies to all, ये सबके लिए है।
जी।
तो इसी तरीके से जो राजनीतिक मजबूरी है वो भी बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज करवा देती है।
हम्म।
जैसा आप अभी कह रहे थे और जो आप लिस्ट देर बता रहे थे जो नाम,
हम्म।
उसको मैं राजनीतिक मजबूरी के तहत ही मानूंगा।
हम्म।
हमारी मंशा न होते हुए भी हमें वो करना पड़ रहा है, क्योंकि वो लोकल परिस्थितियों के कारण हमारी मजबूरी बन गई है कि उसी को देंगे तो जीतेगा।
वो हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
विनेबिलिटी क्राइटेरिया हो जाता है, कैरेक्टर क्राइटेरिया नहीं रहता है।
तो वही, वही फिर कमोबेश वत्स साहब वही बात कमोबेश कांग्रेस कहती है कि विनेबिलिटी क्राइटेरिया है तो फिर उसमें तमाम चीजें पीछे हट जाती हैं। अब राजस्थान में टिकटें आनी है, बड़ी मंथन चल रहा है कांग्रेस का दिल्ली में।
नहीं, नहीं, यहाँ वहां वंश, वहां वंशवाद, मनीष जी, वहां वंशवाद नहीं है।
गहलोत कह रहे हैं कि सिर्फ विनेबिलिटी क्राइटेरिया है, priyanka gandhi ने कहा है, तो फिर तो उनका कैसे आप उनको, उन पर आप आलोचना करेंगे?
नहीं, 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 नहीं मनीष, मनीष जी, मनीष जी, वहां वंशवाद नहीं है, वहां राजशाही है।
जी। हम्म। जी।
साठ वर्षों से राजशाही है,
हम्म।
आप समझ गए? उसको वंशवाद कह के छोटा मत कीजिए।
हम्म।
वो तो राजा की तरह एक के बाद दूसरे तीसरे एक्सेप्ट होते गए। और मैं धन्यवाद करता हूं कांग्रेस के वर्कर्स का, जिन्होंने इनको सिर माथे बिठा के रखा लगातार, और इनके नेताओं का जिन्होंने इनको इस तरीके से तजब्बो दी।
जी। जी।
वो, वो चीज हमारे यहाँ पॉसिबल नहीं है। वो हमारे यहाँ कोई
आपको क्या लगता है वत्स साहब, आपकी, आपकी पार्टी खैर अरसे से कहती रही है, हम तो बड़े हुए सुनते सुनते कि BJP is the party with difference, लेकिन कमोबेश ठीक है आपके यहाँ आला कमान में राजशाही नहीं है जैसा आप जिक्र कर रहे हैं, और परिवारवाद नहीं है, वंशवाद तो आपके यहाँ भी सियासी तौर पर है और नेता अक्सर डिफेंड भी करते हैं, चाहे कांग्रेस से हो चाहे बीजेपी से, कि जब डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है और बिजनेसमैन का बेटा बिजनेसमैन, तो पॉलिटिशियन का बेटा पॉलिटिशियन क्यों नहीं बन सकता? ये आ, किसी भी पार्टी के समान सुर दिखाई पड़ते हैं। लेकिन सवाल बड़ा ये है कि जब सत्ता में और rahul gandhi ने तो ख़ास तौर पर अभी जय शाह का नाम लिया और उन्होंने चुनावी एक रैली में भी आप पर पलटवार किया बीजेपी पर कि आपके यहाँ पे आप बीजे कांग्रेस पर आरोप ज़रूर लगाते हैं, लेकिन आप भी कम किसी तरह से अछूते नहीं हैं।
नहीं नहीं, इसको मैं मानता हूं इस बात को, हम अछूते नहीं हैं, लेकिन जितनी उनके यहाँ राजशाही है उस तरीके से हमारे यहाँ राजशाही नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन हाँ, कुछ ऐसे अपवाद हैं जिन पर उंगलियां उठती हैं।
ठीक है, ठीक है। वत्स साहब, लौटूंगा आपके पास। खुद कांग्रेस के प्रवक्ता भी इस वक्त जुड़ गए हैं क्योंकि बात ही कांग्रेस के इर्द गिर्द हो रही है। भरत जी, आपका भी स्वागत है कार्यक्रम में। आ, बात जो है कांग्रेस में जो बयान दिया गया, शशि थरूर ने हालांकि बैक ट्रैक किया, बोला बाद में कि कांग्रेस के डीएनए में ही गांधी परिवार है और जो है कांग्रेस की ताकत है गांधी परिवार, लेकिन सुर तो अक्सर उठ रहे हैं पिछले कुछ वर्षों से लगातार। वो चाहे ग्रुप 23 बना, शशि थरूर ने ताल ठोकी, वो नेता जो परिवारवाद के खिलाफ हैं उनके साथ खड़े थे, लेकिन जाहिर तौर पर वो मार्जिनलाइज थे, वो चुनाव नहीं जीत पाए। मल्लिकार्जुन खड़गे आपके अध्यक्ष बने और फिर से एक बार उनके मन की बात जो कहें वो निकल ही गई कि कांग्रेस में अगर जब पीएम के उम्मीदवार को लेकर बात आई तो जाहिर तौर पर उन्होंने खड़गे और rahul gandhi का इशारा किया और ये भी बात इशारे इशारे में कह दी साफ तौर पर कि पार्टी संचालित, परिवार संचालित पार्टी है हमारी। भरत जी, आप, आपसे सवाल है मेरा।
बताएं सर।
जी, आप, आपने सवाल सुना या मैं रिपीट करूं भरत जी?
आप मेरे से सवाल कर रहे हैं, बताइए सर, बताइए।
जी जी भरत जी, मेरा सवाल सीधा आपसे ये है कि बात हम परिवारवाद पर कर रहे हैं आज जो एनडीटीवी पर चुनावी चर्चा में, और परिवारवाद जब बात आता है तो एक ही पर्याय दिखाई पड़ता है बड़े तौर पर, कांग्रेस पार्टी। अब बाकी तमाम क्षेत्रीय दलों में भी है, लेकिन कांग्रेस पार्टी एक बड़ा पर्याय बन चुका है राजनीति में वंशवाद और परिवारवाद को लेकर।
जी।
अक्सर आपकी आलोचना होती है आपकी पार्टी की, बीजेपी तो इसे बड़ा चुनावी मुद्दा बनाती है। खुद प्रधानमंत्री खुद संसद में जब अभी अगस्त में मुझे याद है अविश्वास प्रस्ताव पर जब बोल रहे थे तो उन्होंने आपके वंशवाद और परिवारवाद को बड़ा करारा प्रहार किया। उन्होंने इस पर कहा कि कई दिग्गजों का आपकी पार्टी ने हक मार दिया, कई बड़े नेताओं का, आज़ादी से लेकर और अब तक। अब फिर शशि थरूर के मन की बात एक बार फिर निकल गई कि भाई कांग्रेस तो जो है परिवार संचालित पार्टी है, तो जाहिर तौर पर जो पीएम कैंडिडेट होगा वो rahul gandhi होंगे, लेकिन अब फिर भी सफाई देनी पड़ी उनको। लेकिन बड़े सवाल कायम है आप पर। लगता है भरत, भरत का संपर्क टूट गया है। आलोक जी मेरे साथ मौजूद हैं, हम कोशिश करेंगे राशिद किदवई भी हमारे साथ जुड़ें, पॉलिटिकल एक्सपर्ट। आलोक जी, आप ही से जान लेते हैं, लगातार एक के बाद एक सुर पार्टी में जो दिखाई दे रहे हैं कांग्रेस के भीतर, पिछले साल दो साल में तो खासतौर पर ये ज़्यादा हलचल बढ़ी है। ग्रुप 23 बना, उन्होंने sonia gandhi को पत्र लिखकर कहा कि भाई पार्टी में एक रिजिग होना चाहिए, लीडरशिप को लेकर बदलाव आने चाहिए।
मोर डेमोक्रेटाइजेशन होना चाहिए। परिवार की जो इमेज है, खासतौर पर लगातार लोकसभा, दो लोकसभा चुनाव हार चुकी है, कई राज्यों में विधानसभा चुनाव हारे कांग्रेस ने, और अब तो कुछ राज्यों में ऐसा हो गया है कि स्थानीय लीडरशिप के भरोसे चुनाव लड़ा जाने लगा है। लेकिन फिर भी कुछ नेता ऐसे हैं जो खुद राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot भी बोलते रहे कि कांग्रेस की जो धुरी है वो गांधी परिवार ही है, वही एकजुट रख सकता है। ऐसे बहुत सारे नेता अभी भी मौजूद हैं। तो जो बात होती अक्सर पार्टी को सुधारने की, वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाती है कांग्रेस में।
देखिए मनीष जी,
और आपको बैठे बैठाए मुद्दा देते हैं कांग्रेस पार्टी वाले। अब शशि थरूर का बयान को आपने मुद्दा बना लिया है। जी।
देखिए मनीष जी, एक चीज आपको बता दूं कि पिछले कुछ दिनों में कांग्रेस की मल्लिकार्जुन खड़गे वगैरह को अध्यक्ष वगैरह बनाने से कुछ इमेज सुधरी है।
जी। हम्म।
और जो पुराने नेता हैं लाइक Ashok Gehlot, पी चिदम्बरम,
दिग्विजय सिंह जी,
दिग्विजय सिंह जी, ये लोग अति लॉयलिस्ट हैं टुवर्ड्स गांधी परिवार
जी,
और इनके ही द्वारा उनको काफी एलिवेट करके रखा जाता है। लेकिन चुनावी मोड में जाने पर मैं ये देख रहा हूं
जी।
कि ये लोग सेल्फ गोल करने के भी आदी हो चुके हैं।
जी।
और कोई पार्टी का नेता बयान देता है, चाहे प्रवक्ता हो चाहे सीनियर लीडर हो, वो तुरंत बैक ट्रैक भी कर जाता है कि नहीं, मैं अपने इस बयान से अपने को वापस करता हूं। बहुत अनेकों एग्जाम्पल हैं इसके।
हम्म।
और दूसरी कवायद जो इनकी है कि अकेले ये सबसे बड़े दल है और 26 दल में इसमें कोई दो मत नहीं है लेकिन अभी तक इनको एक्सेप्टेबिलिटी नहीं मिली है,
जी, जी,
उसको लीड करने की इजाजत नहीं दी गई
हम्म हम्म।
और ना तो इनका संयोजक तय हुआ है
जी जी।
और रह रह के उस 26 दल के लोग जिस तरीके से हिंदू धर्म पर प्रहार कर रहे हैं,
जी। हम्म हम्म।
वो हमारा काम थोड़ा आसान हो रहा है। 85% लोगों की भावनाओं को
हम्म। जी।
आप आहत करके आप इस देश में राजनीति नहीं कर सकते।
ठीक है, आ, आ, आलोक जी आप बने रहेगा हमारे साथ, हम लगातार कोशिश करें, कांग्रेस के प्रवक्ता भी होते तो आ, उनका भी बयान सामने आता।
ए, हेलो।
मेरे साथ आ, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट और कांग्रेस को खास तौर पर अरसे से उसकी फंक्शनिंग को समझने वाले और बारीकी से कांग्रेस के मैटर्स पर नज़र रखने वाले senior political analyst Rashid Kidwai ji भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं। राशिद जी, आपका भी कार्यक्रम में स्वागत है। तो जैसी बात हो रही है जो कांग्रेस अक्सर आलोचना का शिकार होती है और चुनाव में खास तौर पर परिवारवाद और डायनेस्टी पॉलिटिक्स को लेकर खुद प्रधानमंत्री इस मुहिम को जब बीजेपी की ओर से लीड करते हैं तो बड़ा करारा प्रहार करते हैं। खुद अगस्त में जब अविश्वास प्रस्ताव पर बात हो रही थी तो उन्होंने सीधा कमेंट किया कांग्रेस पर। अब जब लगातार पिछले कुछ सालों से पार्टी के भीतर भी इस तरह के सुर उठने लगे हैं और शशि थरूर एक ऐसा नाम है जिनके, जिन्होंने तो खैर अध्यक्ष पद के लिए ताल भी ठोकी थी लेकिन हार गए, और अब जब उन्होंने एक बयान दिया तो मन की बात कहीं ना कहीं उनसे निकल गई कि कांग्रेस जो है पार्टी जो है परिवार संचालित पार्टी है। जब पीएम पोस्ट के लिए उनसे पूछा गया था कांग्रेस से, तो आपके नजरिए में राशिद जी क्या आपको लगता है जो एक मुद्दा है, जैसा आलोक वत्स खुद बीजेपी से बता रहे थे कि कांग्रेस आदि है सेल्फ गोल करने को लेकर भी, तो शशि थरूर की बात है वाकई ये कांग्रेस के भीतर की बात है या ये जो सेल्फ गोल वाली बात कर रहे हैं आलोक वत्स, उसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, जहां तक वंशवाद का मामला है, वहां कोई भी राजनीतिक दल जो है वो अछूता नहीं है, अपवाद नहीं है, सभी जगह जो है वंशवाद है।
जी
rahul gandhi जी ने भी अब तंज करने लगे हैं, उन्हें राजनाथ सिंह का और अमित शाह जी के बेटे जो क्रिकेट में हैं और अनुराग ठाकुर, सभी उन्होंने वो चर्चा की थी। दरअसल शशि थरूर ने उसके साथ एक स्पष्टीकरण भी दिया है कि वो गैर राजनीतिक मंच पे बोल रहे थे, लेकिन देखिए एक शशि थरूर जो है वो लोकसभा के सांसद हैं, एक सुलझे हुए नेता हैं, एक बड़े नेता हैं, जी ट्वेंटी थ्री में भी रह चुके हैं। उन्हें पता था कि देश में पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं और जो बात कह रहे हैं उसका असर होगा। कुछ चीजें ऐसी होती है मनीष जी की जो जिसे हम कहते हैं ओपन सीक्रेट की कैटेगरी में आती है कि सब जानते हैं, जैसे संघ परिवार का भाजपा की राजनीति पे दबदबा है, नेहरू गांधी परिवार का कांग्रेस की राजनीति पे दबदबा है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी
अब वो दबदबा कैसे होता है, घोषित अघोषित। अब मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, अध्यक्ष हैं, जिनको कांग्रेस ने बहुत समय के बाद एक गैर जो है नेहरू गांधी फैमिली परिवार के सदस्य को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया। उस समय शशि थरूर का ये बात कहना, चाहे वो गैर राजनीतिक प्लेटफॉर्म पे कहा हो, थोड़ा सा अटपटा लगता है और पार्टी के हित को नुकसान पहुंचाने वाला बात है, क्योंकि शशि थरूर की बात का लोग संज्ञान लेते हैं और आज सोशल मीडिया है और व्हाट्सएप है और सब जगह वो खबर पहुंच जाती है, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, तेलंगाना में, मिजोरम में, सब जगह।
जी
तो मुझे लगता है कि सेल्फ गोल की कैटेगरी में तो नहीं आता, लेकिन हाँ जरूर एक ऐसी चीज है जिसको शशि थरूर जो थे अवॉइड कर सकते थे, उसे बच सकते थे।
जी आ, लेकिन राशिद भाई एक बड़ी बात यह क्योंकि चुनाव की आ, वाकई चुनाव का वक्त है और एक बड़ा नाजुक मुद्दा रहा है कांग्रेस के लिए परिवारवाद, डायनेस्टी पॉलिटिक्स। हालांकि खुद rahul gandhi, आपने सही जिक्र किया कि वो पलटवार करने लगे हैं बीजेपी पर भी, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं अछूती तो नहीं है स्टेट में। मैं आलोक वत्स से भी बता रहा था कि किस तरह से यूपी में उनके सांसद चेहरे हैं, एमपी में उन्होंने टिकट अनाउंस किए हैं तो किस तरह से परिवार का ध्यान रखा है, और छत्तीसगढ़ में तो एक ही परिवार के दो-दो लोगों को टिकट मिलने की बात भी सामने आई है। लेकिन बड़ा सवाल कांग्रेस को लेकर ही है रशीद जी कि जो एक इंटरनल जो क्लिनजिंग की बात होती है, जो ग्रुप 23 बना, वो पार्टी को रिजेक्ट करने को लेकर बात करने लगा, बड़े नेताओं के इस्तीफे भी हुए, कुछ लोग न्यूट्रल हैं अभी, सीडब्ल्यूसी की बात होती तो पूरा परिवार उसमें शामिल है। आज भी पता है कि जो आला कमान है वही सब चीज़ें तय करता है। राजस्थान का उदाहरण ले लें, 100 दिन पहले टिकट देने की बात Ashok Gehlot ने की थी। राजस्थान का मॉडल ज़रूर वो पेश कर रहे हैं, लेकिन कहा कि सितंबर में टिकट आएंगे। वेणुगोपाल ने कहा, रंधावा जो सुखजिंदर रंधावा पार्टी प्रभारी, उन्होंने कहा कि सितंबर के अंत तक टिकट आ जाएंगे, लेकिन लगातार एक दिन के बाद तारीख पर तारीख, लेकिन आज तक टिकट सामने आए नहीं है कांग्रेस के। मैं आपको जरा पीछे ले चलूं, आप खुद जरा बताएं दर्शकों को कि जो ये इंटरनल रिफॉर्म्स की बात होती रही है, परिवारवाद के बैनर को हटाने को लेकर, ये कहीं ना कहीं भीतर से उठती रही है कांग्रेस के भीतर। वो 1996 का दौर याद है जब नरसिम्हा राव ने इस्तीफा दिया था और 98 वाला जो केसरी वाला, सीताराम केसरी वाला एपिसोड हुआ और उससे अब नए अध्यक्ष के चुनाव तक का सफर, लगातार बातें उठी, लेकिन नतीजा सिफर ही रहता है कांग्रेस में।
जी, आपने बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न किया है। और देखिए, कांग्रेस की हर राजनीतिक दल की एक संस्कृति होती है। जैसे आ, मैंने कहा कुछ लोगों की जो एक राजनीति या जातिवाद से उनकी राजनीति प्रेरित होती है, तो वो मतलब क्षेत्रीय पार्टियां होती हैं। राष्ट्रीय पार्टियों में जैसे हम भारतीय जनसंघ और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी आई, तो भारतीय जनता पार्टी का एक संघ परिवार मतलब आरएसएस के खुले रूप से उसका कोई आ, उसका रिश्ता नहीं है, लेकिन राजनीतिक रूप से बहुत ज्यादा उसका ध्यान रखा जाता है कि अभी हम आ, जो जाति आधार पर जनगणना की बात कर रहे हैं तो ऐसा कहा जा रहा है कि उसको संघ को जो है उसके ऊपर एतराज है, संघ नहीं चाहता है कि जाति आधार पर जनगणना हो, तो तमाम चीजों का था।
जी।
कांग्रेस की संस्कृति है। पहला चुनाव जो हुआ मनीष जी, मैं बताऊं उन्नीस सौ इक्यावन बावन में, उसमें स्लोगन क्या था? उसमें स्लोगन था कि vote for Congress is vote for Nehru. मतलब ये नहीं कांग्रेस वाले मांग रहे थे कि अगर आप आ, आ, मतलब नेहरू को वोट देंगे तो कांग्रेस मजबूत होगी, बल्कि उल्टा ये कहा जा रहा था कि अगर आप कांग्रेस को वोट देंगे तो नेहरू मजबूत होंगे।
हम्म। नेहरू मजबूत होंगे। जी।
तो एक व्यक्तिवाद जो है वो कांग्रेस में, और वो इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, संजय गांधी, sonia gandhi तमाम रही है उसके।
इंदिरा के दौर में भी नारा देखा, India is Indira, Indira is India. Yes yes जी जी जी।
जी जी, वो भी नारा लगाया गया था। लेकिन अभी जब से rahul gandhi और खासतौर से उन्नीस का जब चुनाव हारने के बाद में उन्होंने पद छोड़ा, और वो मुझे लगता है इसमें काफी आतुर नजर आए कि एक तो एक, एक, एक परसेप्शन है, एक लोगों की एक राय और एक भावनाएं है कि कांग्रेस में तो केवल एक ही परिवार की टूटी बोलती है, उसको वो हल्का करना चाहते थे, हटाना चाहते थे, और उसके लिए उन्होंने प्रयास किए पार्टी में, लेकिन वो संस्कृति नहीं बदली और खासतौर से मल्लिकार्जुन खड़गे के बनने के बाद में थोड़ी सी स्थिति जो थी बदली थी।
हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ भाजपा का बड़ा दिलचस्प मामला है मनीष, वो उन्होंने वो भी वंशवाद के खिलाफ है, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं वंशवाद के हम मतलब नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री ने उस पर संशोधन किया, उन्होंने कहा नहीं एंट्री लेवल पे आपत्ति नहीं है, क्योंकि भाजपा में बहुत सारे लोग हैं जो वंशवाद से आते हैं, जिसमें वसुंधरा राजे सिंधिया भी शामिल है, तमाम लोग।
हम्म। जी।
उन्होंने कहा कि उस पर उन्हें आपत्ति नहीं, उन्हें आपत्ति यह है कि वो उसके मतलब पूरे के सर्वसर्वा ना हो, मतलब जैसे नेहरू गांधी परिवार है कांग्रेस का, जी हाँ जी, हाई बस पे नहीं है।
हाई रैंक्स पर नहीं जा पाए, हाई रैंक्स पर नहीं हो। जी जी जी। हम्म।
लेकिन मेरा कहना है कि एक कार्यकर्ता का, वो किसी भी राजनीतिक दल का हो, उसका तो एक तरीके का एक्सप्लॉयटेशन होता है, शोषण होता है, जब कोई भी परिवार से जुड़ा हुआ आदमी एंट्री लेवल पे लेता है तो एंट्री लेवल पे होना चाहिए। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि आज वंशवाद को हम बहुत बुरी निगाहों से देखें, देखते हैं और देखनी भी चाहिए, लेकिन मेरा अपना रिसर्च का नतीजा ये है कि वंशवाद क्यों फल फूल रहा है। वो इसलिए फल फूल रहा है क्योंकि हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल सिस्टम है बहुत भ्रष्ट है, काला धन मतलब जो है चुनाव में इस्तेमाल होता है, तमाम राजनीतिक दलों को इस्तेमाल करना पड़ता है, और उस कारण से डिपेंडेंस मॉडल होता है, तो वहां परिवार वाले भी भरोसा होता है, मतलब जो काला धन या दूसरे ऐसे रिसोर्सेज होते हैं, ये एक बहुत बड़ी वजह है, उसकी हम काट नहीं ला पा रहे।
हम्म। हम्म। जाहिर तौर पर जी।
मतलब ये मैं गंभीर मुद्दे पे दलगत राजनीति से ऊपर ये बात कह रहा हूँ।
हम्म। जी। रशीद भाई, एक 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 बड़ी इंटरेस्टिंग बात भी है, क्योंकि मैं अक्सर बात ये कह रहा हूँ कि जब पार्टी रिफॉर्म्स की बात होती है वो इंटरनल होता है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस की बात हो या या फिर उसमें जो है रैंक्स तय होने की बात हो या फिर इलेक्शन प्रोसेस की बात हो इंटरनल, वो अक्सर कही जाती है और वो कहीं ना कहीं खुद के पार्टी के भीतर से आते हैं। वो बदलाव की जो चाहत होती है वो पिछले कुछ अरसे से, खासतौर पर अगर rahul gandhi का जिक्र आपने किया तो जो एनएसयूआई को लेकर उन्होंने बदलाव की कोशिश की थी, फिर उन्होंने अब आखिरकार जब काफ़ी आलोचना हुई, लगातार चुनाव पे चुनाव हारे, उन्होंने अपनी लीडरशिप में कोई बहुत बड़ा उनकी कामयाबी नहीं रही तो उन्होंने पद भी छोड़ा और फिर कहा कि नहीं, पार्टी के भीतर से कोई नेता गांधी परिवार के इतर बने। लेकिन जब ये बात शुरू हुई अध्यक्ष बनाने को लेकर भी, तो मुझे याद है कि जब लोगों से नॉमिनेशन इनवाइट किए गए, शशि थरूर ने फॉर्म लगाया, आवेदन किया, वहीं गहलोत पर भी बात आई। लेकिन जब गहलोत से गहलोत पर जब बात आई तो काफ़ी नेता ऐसे थे कि हम गहलोत का इसलिए सपोर्ट करेंगे, काफ़ी नेताओं ने खुले ओवर्टली ढंग से भी कहा कि क्योंकि वो गांधी परिवार को सपोर्ट करते हैं। ये बड़ा पेचीदा है कांग्रेस में कि उन्हीं लोगों को सपोर्ट किया जाएगा जो पूरी फंक्शनिंग जो नेट है, जो एक, एक सपोर्ट नेट है, वो इसीलिए है कि वो कहीं ना कहीं गांधी परिवार से जुड़े रहना चाहता है कि वो हैं तो हम हैं।
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल, आपका बिल्कुल सही एनालिसिस है। और उसमें सबसे बड़ी समस्या यही है कि राजनीतिक दलों में और खासतौर से कांग्रेस की हम बात करेंगे कि वहां उस तरह का खुलापन नहीं है।
जी।
हमारे यहाँ जितने भी राजनीतिक दल हैं, चाहे वाम दल लीजिए, चाहे क्षेत्रीय दल लीजिए, चाहे भाजपा लीजिए, सब जगह के ऊपर जो इंटरनल डेमोक्रेसी का अभाव है, मतलब कंसेंसस कहा जाता है कि आम राय बन गई जेपी नड्डा साहब की, क्या जेपी नड्डा साहब का चुनाव हुआ या उससे पहले जितने भी जो नितिन गडकरी बने, राजनाथ सिंह बने, तो ये तमाम चीजें हैं।
जी।
कांग्रेस में इसलिए ज्यादा आता है क्योंकि कांग्रेस अभी राजनीतिक रूप से कमजोर है। देखिए, जहां कभी भी नरेंद्र मोदी जी ने कभी भी नवीन पटनायक की बात नहीं करते हैं कि वो एक वंशवाद के हैं, या जगनमोहन रेड्डी के बारे में बात नहीं करते हैं, क्योंकि क्योंकि वो वो लोग जो है ना मजबूत मजबूत है।
हम्म। नाउ अलाइस की बात नहीं करते जाहिर तौर पर। जी। हम्म।
बात हम करते हैं लालू यादव के परिवार की, एम के स्टालिन के परिवार की, तो जो जो इंडिया अलायंस के लोग हैं वो किया जाता है।
हम्म।
और कांग्रेस में भी लोगों को सबको, मतलब अशोक जी हो, जितने भी नेता हो, सबको वो बड़े सधे हुए मतलब सरीके राजनेता, उन्हें पता है गणेश परिक्रमा कैसे की जाती है। तो अगर नेहरू गांधी परिवार खुश तो सब खुश। देखिए शशि थरूर को 11% वोट मिले तो उसको 11% वोट मिलना भी बहुत बड़ी, मैंने उस टाइम लिखा था कि बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि एक तरफ पूरा इशारा था, बड़ा पुरजोर इशारा था, और जिस तरह से फॉर्म भरे गए थे मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए, जो भी 20-30 फॉर्म, मतलब जो सेट ऑफ फॉर्म भरे गए थे, तमाम राज्यों का प्रतिनिधित्व हुआ था, 29 के 29 राज्यों का।
जी। हम्म। जी।
और शशि थरूर के पास तो बेचारे के पास मतलब 11 प्रपोजल ही मिले थे, 10 होने चाहिए।
हम्म।
तो ये एक विषमताएं होती है राजनीतिक दलों में। राजनीतिक दलों का में कहीं भी लोकतंत्र नहीं है। कांग्रेस के लिए बात बहुत ज्यादा, बार बार मैं उस पर जोर दे रहा हूँ। उदयपुर में आपको याद होगा कि पिछले साल कांग्रेस का एक वहां अधिवेशन हुआ था, एक चिंतन शिविर, और चिंतन शिविर में कहा था कि हम 6 महीने पहले जो है जो है राज्यों के चुनाव में कैंडिडेट्स की लिस्ट ला दें।
अधिवेशन हुआ था जी। हम्म।
6 महीने छोड़िए, वो 3 महीने पहले, 1.5 महीने पहले भी नहीं, और बड़ा ज्यादा उसमें वही जिस तरीके का खींचातानी होती है।
हम्म।
और आप अगर देखें तो इंटरनली उसमें सबका जाति का कि किसकी क्या वो है और पारिवारिक क्या संबंध है वो देखी जाती है। तो ये चीजें जो है बड़ी गूढ़ है, इसका कोई दल जो है वो अपवाद नहीं है। लेकिन इसमें पैकेज
और कमोबेश वही वही रशीद रशीद जी अभी कमोबेश वही दिखने को मिल रहा है राजस्थान के चुनाव के टिकटों को लेकर कि आखिरकार पाले में गेंद आला कमान के डाल दी गई कि वही तय किया जाएगा। और आपको भी पता है कि कौन नेता कौन चेहरे अपने हित पूरे करवाना चाहता है उसके जरिए। और रशीद भाई टाइम कम है, मैं 20 सेकंड में आपसे जानना चाहता हूँ, शशि थरूर की बात वो भले एक बदलाव का सिम्टम जरूर है कांग्रेस के भीतर, क्या बात उनकी मन की बात है वाकई या फिर जो उनसे पीछे हटे वो हटे हैं, हटवाया गया है उन्हें?
देखिए, मैं एक लेखक होने के नाते मैं कह सकता हूँ कि उन्होंने अपने मन की बात बिल्कुल कही है, लेकिन वो राजनीतिक रूप से कांग्रेस के लिए उसको हजम कर पाना मुश्किल है।
जी मुश्किल है।
इसलिए तमाम स्पष्टीकरण और दलीलें दी जा रही है कि किसी तरीके से वो जो एक तरीके का रायता फैल गया उस पर पर्दा डाला जा सके।
जी बहुत बहुत शुक्रिया रशीद जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत खुलकर आपने विचार रखे और तमाम दर्शकों को समझाने की कोशिश की कि क्या आखिर में कांग्रेस की परिवारवाद को लेकर समस्या है और वो जो दर्द अक्सर पार्टी में बदलाव का दिखाई पड़ता है अंदर से, उसे किस तरह से दबा दिया जाता है। तो आज की चुनावी चर्चा में बस मेरे साथ इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहे एनडीटीवी के साथ। नमस्कार।